Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो मेरी VEG RASOI में आप लोगों का स्वागत है। आज की जो मैं recipe लेके आई हूँ वो है ये सहजना की फली की सूखी चटपटी सब्जी। तो चलिए मैं इसकी recipe आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ सहजना की फली ली है, ये कुछ इस तरीके से दिखती हैं। तो चलिए अब हम इनको कट करते हैं। इनको कुछ इस तरीके से छीला जाता है, बीच में से इसे काट के और इस तरीके से नीचे तक छील के ये सारी कट हो गई हैं। तो अब हम मैंने इन्हें पानी से अच्छे से धो लिया है। तो मैंने यहाँ अब एक कढ़ाई में सरसों का तेल लिया है। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो मैंने यहाँ एक छोटी चम्मच जीरा डाला है, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल के इसे अच्छे से भूज लेते हैं। और उसके बाद मैं यहाँ जो फलियाँ काटी थी वो इसमें हम डाल देते हैं और इसको अच्छे से टॉस करते रहते हैं दो से तीन मिनट तक। इसको हमें ऐसा ही पकाना है। और वैसे भी आपने आलू की सब्ज़ी के साथ तो इसे बनाया होगा, आप सूखा भी ट्राई कीजिए, ये काफ़ी अच्छी लगती है हमारी चटपटी सब्ज़ी। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो अब मैं यहाँ एक कप पानी इसमें ऐड कर देती हूँ और इसे अब चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही पकाना है जब तक ये सारा पानी सूख नहीं जाता। चार पाँच मिनट तक इसे हमें ऐसे ही पकाना है। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चार से पाँच मिनट हो गए हैं, ये देखिए इसका पानी कम रह गया है। तो अब मैंने यहाँ इसमें एक चम्मच बेसन ऐड कर दिया है और उसको दो से तीन मिनट तक ऐसे ही भूनना है। बेसन डालने से इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा हो जाता है। हमारी ये सब्जी बनके बिल्कुल तैयार है। ये इसको सर्व करते हैं। हमारी ये सहजना की फली की सूखी चटपटी सब्जी बनके बिल्कुल तैयार है और ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और ये काफ़ी टेस्टी भी लगती है। आप लोगों ने आलू के साथ तो खाई होगी, कभी ऐसे भी इसे ट्राई कीजिए। और यदि आपको मेरी ये recipe पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like share कमेंट ज़रूर कीजिए। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी नई recipe के साथ। तो आज के लिए thank you.